आम तौरते ना सुने आगी में बहुत बहुत सुने है क्या दवाई खाओ एक हपते चे बजल खटा ओंगे दवाए खाओ एक भी मीद्री चैना बजल कटा ओंगे ग्रंटियां देती है जानी आधिगा देरी इंडस्ट्री दा एक बहुत बड़ा सीकर्ट है कि दूत बढ़ाण वास्तिक कुछ भी कर सकतेने गावानों इन्ने इंजेक्शन लगाए जान देने और जो इंजेक्शन गावानों लाके वो दूती सप्लाई वधा रहा है तो आड़े अंदर भी ओ मुटापेदी सप् इन में कारण में जेड़े मैं आइडेंटिफाई किते ने जिस करके मुटापेदी तकलीफ आजका लोका नों बहुत जादा आ रही है जेड़े साथी बोड़ी विच अगर कोई भी प्रॉसेस्ट या जंप फूद जाएगा जड़े हैवी एट हैवी टो डाइजेस्ट है तो बोड़ी यह नों प्रॉपरली नहीं मेटोबलाइज कर पापाएगी और वो अंदर बोड़ी विच फस्ट जाएगा कि जड़ा पन बिस्केट खाते है जिनू कईरी केंदे वेट लॉस्केट है या डाइजेस्टिव बिस्केट है वो भी दरसल कहन नों लिख्याता होंगा है पर उदे पिछे अगर चेक करोगे ति बढ़िया ओवी 17-75% मैदे दे होंगा है इंट्रमेटेंट फास्टिंग जिनू 16 घंटे दा उपवास 14 घंटे दा उपवास अक्सर गया जंबा है यह बहुत पॉपुलर हो गया है बहुत लोकी बहुत डॉक्टर्स इसनों करन लग पेने दुकर कर दो करने घंटे चर्बिटाँ ने शुरू कर देंदी है चर्बिन चाछियरी शुरू कर देंदी है सबी मुण साफ करनी शुरू कर देंडी तो इस लए साथि भॉड़िविज ही शिस्टम बनें हो एक जिर भउन हो चाता ह Behaviorize & White लास तरण वास्ति लोगा पास्टिंग अपने आप कुछ एक अच्छी चीर है पॉर दर टाइम बेंग अपने बोड़ी नो साफ करन वास्ते लेकिन अगर सही तरीके नाव नहीं किती जाए ते उदा नुफसान भी हो सकता है एक मी निज एक मोटे इंसान दा किना कवज़र काच सकता है सच्रियकाल जी दा खालसी वी देखनवाले देश दुनियां दे साथे सारे दर्शकान बहुत-बहुत स्वागत है साथे बहुती खास सेथ नाल जुड़े हुए प्रोग्राम देवेच जिस्ता नाम है कि पोजन ही बमारी ते पोजन ही इलाज तो अधिन सोई वी जिड़ा थोड़ी स्रीय इंपमारियां दा इलाज हुए पर असी सारा कुछ जान दे नहीं हुए थे एक साथे समाज देवेच एक डिएटिशन वर्ख है जड़ा कि सब कुछ जानदा हुए अपनी दाएटनों लेके क्यूकि उना भी स्टाइटिंग द अज भी साथना जोड़े हुए अज भी साथना जोड़ चुके नहीं दॉक्तर कमार पीट सिंग सिद्धा कैनिड़ा तो होना दा स्वाधत कार देयां अपसा बहुत बहुत स्वाधत थे प्रोग्राम देवेच श्रीक आदी तैंक यू सो मुच पर हाविग में आज जोड़ा है और है मुटापा इंसान दी सेफ दे नाड जुड़ा होया मुटापा एक समस्या है जिस्तों जादा तर लोग जीनू मुटापा हुंदा है और हरे एक व्यक्ति इस तो छुटकारा पाना चांदा है चाहे बच्चा होए नौजवान होए बजुर्क होए मुटापी प्रॉब्लम हुंदी है वह हमेशा डॉक्तरा ने कोल जानदा है एक दूसरे तो नुस्खे जड़े ने वो पुछ दे रहने ने लोगी के किमी आप ठीप करिए पर अपनी डाइट दे विच भी मुटापी दा इलाज हुंदा है द्वाईयां दे विच कदे वी इलाज सानु शाहिद नहीं मिल सकता क्योंकि दवाईयां ने जड़ियां खास करके इंग्रेजी दवाईयां बारे कहा जाना है कि जैसी एक वारी मुटाम करन दे लेई अलोपैथिक दवाईयां दे विच कोई न कोई हो जड़ी समस्य है वो ज़रूर नाड लाई कि आने ए जो डॉक्तर कमल प्रीजी सब तो परना जी मैं स्वाल पूछा के मुटापपा इंसान दे स्रीर दे विच हुंता क्यों है क्योंकि आम तौरते में देखे है कि बहुत सारे लोग के हुझे हुझे जिनना दी डाइट ना बहुती खराब हुंदी है ते ना ही बहुत जादा ह खान भाड़े गुंदेने फिर भी मुटापपे दी बमारी होना चमबर जान दी है की कारण तुसी मान दे हुझे आँ है की तो शेरीर दे विच जो चीज जा रही है वो अंदर प्रोसेसिंग होन तो बाद बाहर प्रॉपरली नहीं निकल पारी या फिर अंदर प्रॉपरल वह हजम ही नहीं हो पारी, तो मैं था उन्हों सिंपल एग्जांपल देंगा, बहुत सिंपल, जिमें मानलों अपा एक सेव उन्हों खादा, उन्हों सेव खादा थे अंदर जाके वह पहला पेट भी जाएगा, हाइट्रोक्लोरिक एसेड हो ते वर्क करेगा, उस तो बाद व जाएगा, जित्तों साड़े आंता, उदे विचे न्यूट्रेंट्स करने अब्सॉर्ब, जिमें वाइटमिन A, B, C, D, या फिर मैगनेजियम, कॉपर, माइक्रो न्यूट्रेंट्स हो गए, यह सब चीजां जो हो उन्हों चाहिए दिया ने, वो अब्सॉर्ब हो जाएगा होन होएगा कि, वो दे विच कुछ थोड़ा बहुत वेस्ट प्रोडक्ट भी हैगा, जड़ा बॉड़ी तब बाहर निकलना चाहिए दा है, तो जे बॉड़ी उसनों बाहर ना निकाले प्रॉपरली, तो अंदर स्टोर हैगा किते ना किते, पर वैसे मैं एक्जांपल देत किता है, सेब दा, कि सेब काफी वदिया चीज होंदी है, तो उस चीज नाल साड़ी बॉड़ी भी जादा वेस्ट टिकटा नहीं होंदा, लेकिन अगर असी बहुत हैवी चीजां खाईए, या तलिया, पुनिया, जंग चीजां खाईए, तो वो प्रॉपरली हजब नहीं ह अंदर ही रह जाना है, मैं एक एक एक्जांपल तो उन्हों समझाना हैगा, जिए मान लो, असी कोई आगल अगबाल नहीं हैगी है, आगबालन वास्ते सानों चाहिए दियाने लकणा, और वो जड़ी लकणा में जद आगल आवांगे, तो हीट निकलेगी, और फिर वो लक कुछ पार्ट है, जड़ा साड़ी बोड़ी में चाहिदा है, इन दा फॉर्म अप नियोट्रियंट्स, ते कुछ उसनों बाहर कटना हैगा, जिए वो बाहर नहीं निकलेगा, ते वो अंदर 20 रूप पे स्टोर होंदा जाएगा, ते उन होंदा की है, कि तिन में कारण, ति मोटापा आ रहे है, उन्हों wrong choice वाले food की की हो सकते है, वो हो सकते है, मैदे दे बने हो, यह चीजां जो बहुत जबादा मैदे दी चीजां खाणियां हो गई है, या फिर तुस्छी कहने हो, बहुत जबादा पे यह है, या फिर जड़ी चीजां दी TV टे एड आंदी है, ज सेकेंड जो टॉपिक है जिदे करके सानु मुठापा आंदा है ओ है ओवर इटिंग ओवर इटिंग यानि जयुवर तो जाबा खाना जिन्नी साड़ी बॉड़ी तो लोड भी नहीं है उस तो भी बाद आजकर खाना खान लग पहे हैं जिवें तिन तिन ताइम रोटी सबजी परपर के अलू प्राउंटे गोवी प्राउंटे और इनी सारी चीजा लेकिन आज तो सौ साल पहला जिन्नी अपा मैनत कर दे होंदे सी जिन्ने साड़े पूरवज खेता मिच कम कर दे होंदे सी गे तो के ओवी हजम कर लेंदे सी सारी चीजा हजम कर लेंदे सी गे और उनन नो फिर रोटी सब्जी खा दी, शाम नो फिर बिस्किट चाह पी ली, फिर रात नो फिर रोटी सब्जी खा दी, फिर रातों भी कोई स्नैक नमकीं खा ली, तो इस तरह पर स्वेट तो लेके उठन तो लेके सौन तत कुछ ना कुछ खांदी रहन दिया, this is overeating, तो अगर अप जाना सेगा ते पैदल जाना होंदा सेगा, और सीडियां चट दियां पैंदियां सेगियां, अज लिफ्टा आगी आने, कारा आगी आने, वर्क फॉम हो गया है, तो फिजिकल बॉड़ी ती मुव्मेंट जड़ी है, almost negligible हो गी है, तो इना तिन कारणा करके साड़ी बॉड जड़ा है, मुटाप्पे तो बच जामागे, पर फिर भी, असी तो पुछना चोने आ के, जे इनसान नो मुटाप्पा हो भी गया है, क्योंकि जाहित तौरते हर कोई इना ते अन अपनी सेदा नहीं रखदा, पर जो मुटाप्पा बादा जाना है, ते इनसान ती चंता त जाना है, ते पर हो कारन लापदा है, यानि कि जड़ा है कि कि में जड़ा है कि कि में जड़ा है कि में जड़ा है वेट नो लूज किता जा सकता है, तो तुसी अपने वलो की सजेस्ट करोगे कि इसलामादे होंगे कि में पार्नोकटा जा सकता है, तो बाल मेरे बहुत सारे जो आपने आपना नो ठीक कर ली है ते अपने मुटापे दी तकलीफतों छुटकारा प्राप कर सकदे हैं तो जे आसी अपनी food choices नो correct कर लिए, जे आसी जिननी load है, पोख है, उसने मुताबिक खाना शुरू कर दिए, और body नो exercise करानी शुरू कर दिए, तो बहुत छेती आसी weight lose कर सकते हैं. और पिछे में तो science थोड़ी जी दसना चाहूंता है, कि जेटे right food choices है, सही चीज खाना वो क्यों ज़रूरी है, क्योंकि जेड़ी साथी body which अगर कोई भी processed या junk food जाएगा, जेड़ा heavy to digest है, तो body नो properly नहीं metabolize कर पापाएगी, और वो अंदर body भी first जाएगा, उनों केड़े foods ह हुंदेने, जेड़े hard to digest हुंदेने, वो हुंदेने जेड़े factory हैं विच्चों refine होके निकल देने, जेड़े की सफेर चीनी हो गई, मैदेदी चीजां हो गई है, जेड़े तलिया चीजां हो गई है, और इस वाला पीजा, बर्गर और ही junk food जेड़े हो गई, ये सारी चीज हो भी 70-75% मैदेदी होंदे है, और उधे विच्च भी कितेना किते, sugar free विच्च भी चीनी उच्च पई हो गई है, और अगर मानलों चीनी ना होए, कोई artificial sweetener पाया जानदा है, और वो चीनी तो भी बद खतरनाक होंदा है, और ज्यादा बिमारियां दे सकता है, तो इसलिए अपनी food choices नो correct करना पएगा, फिर जड़ी second चीज है, कि food choices साथी correct है, कि नहीं है, उधे वस्ते मैं थोड़ा general principles नो जा देंदा, कोई वी चीज खान तो पहला, हमेशा अपने अपने तिन सवाल पुछ्या करो, ता तो अनो पता लग जाएगा, कि ए चीज तो अनो मुटाप जोगाया है, तो अगर जोगाया है, जिरूए कि मानलो सेव है, संत्रा है, मौसमी है, पाइनैपल है, चीकू है, अंभ है, ता ये सारे सिदा वुदे गार्डन विच्चों, और ये फील्ड विच्चों किसान दी आ रही हैं, तो ये चीज ता नो मुटापा कटाण वीच मल है अगर वो फेक्टरी जो आ रही है ता ए समझ जाओ कि इदिना तोड़ा मुठापा कट नहीं होण वाला और सेकंड जड़ी चीज है हमेशा याद रखो जड़ी चीज सेहत वास्ते सही हों दी है तोड़ा मुठापा कटां दी है वोधी पीवी थे कदी एड नहीं आ दी है और तीजी चीज ए है कि जड़ी नैचुरल चीज होंदी है वो सड़ जानदी है जिवह हमन लो तो उसी कोई भी चिप्स दा पैकेट रखोगे तो अज भी खा सकते हो एक हफ़ते बाद भी खा सकते हो एक महीने बाद भी खा सकते हो लेकिन अगर तोसी आलू कटके रख दो तो अलू अज खा सकते हो, दो दिन बाद अगर फ्रिज भी रखो के तो शायद खा सकते हो, और हफते बाता हो सड़ ही जाएगा, तो जो चीज सड़ जानदी है, ओ चीज नेचरल होंदी है, और ओ चीज सणू फायदा कर दी है, और जेड़ी चीज सड़ दी नहीं 6-6 महीने, ओली विच प्रेजर्वेटिल्स और केमिकल पाई जान देने, जेड़े सानू विमार कर देने, मोटापा वी कर देने, तो ए था सानू अपने फूड विच ए चीज देखनी पढ़ेगी, और सेकेंडली है, कि खान, पींड़ा, टाइम सानू सेट करना पढ़ेगा, ए नहीं ये स्वेरोटे फेर खालेया, कि थोड़ी द्र बाक फेर खालेया, नहीं, सानू उपने time fix करना पढ़ेगा, नाष्ता इनने वजे करना है, दुपेर दी रोटी नने वजे करनी है, और मात दी रोटी इनने वजे करनी है, और विच विच कुछ कुछ नम कीएं, बिसकेट ए डॉक्टर्स नल गलबत होंदी है तो एक intermittent fasting intermittent fasting जिननों 16 गंटे दा उपवास, 14 गंटे दा उपवास अक्सर गया जाना है यह बहुत popular हो गया है बहुत लोगी बहुत डॉक्टर्स इसनों करन लग पेने वोदे पिछे कारण की है noble prize winning science autophagy, autophagy वीच की देखिया गया जब साड़ी बॉड़ी लगा तार कई कंटे आ तक कुछ नहीं खान दी वो पवास कर दी है, fasting कर दी है ता साड़ी बॉड़ी नों अंदरो energy requirement ता हों दी है body नो nutrients था चाहिए देने, तो body की करती है, जड़े साड़ी विच एक्स्ट्रा fat है extra body विच ग्रोथ हो रही है, वो इस दे विच्चो एनरजी करनी शुरू कर देना दी है चर्बी नो पिगलानी शुरू कर देंदी है साड़ी स्किन नो साफ करनी शुरू कर देंदी है तो इस लही साठी बॉड़ी विच ही एक सिस्टम बनिया होया है ज़़ा सानू वेट लॉस करन वास्ते help करेगा तो सानू कोई प्रोड़क्ट दे पिछे पजन दे लोड़ी नहीं वेट लॉस बास्ते सानू अपनी बॉड़ी नो बस टाइम देना है तो जे मनला उसी रात दा भोजन 7 वज़े तो पहला पहला निबेड लांगे तो उस्तों बाद बॉड़ी नो कुछ खान नो महीं दांगे स्वेर दे 9, 10 या 11 वज़े तक तो उन्हें टाइम विच बॉड़ी अपने अपनों अंदरों साफ करेगी और लेट लॉस करन विच भी मदद करेगी और तीजी चीज जो सीगी एक्सरसाइज और अपाँ वॉक करना शुरू करिये डेली अदा घंटा पर कटो गट वॉक करिये अपनी लिफ्ट लेंड भी जगा सीड़ेया चड़िये इस तो अगर तुसी थोड़ी बॉड़ी अलाओ कर दी है ते जोगिंग योगा जंपिंग जो भी एक्सरसाइज कर सकते हो ज़िए तो अड़ी हार्ट बीट तो अड़ा जड़ा जड़ा ब्रीधिंग कपैसिटी है अगर वग्दी है कि तो वी तोन वेट लॉस करन विछ हेल्प करेगी तो रखसा तुसी दूसरे पॉइंटे विचे ता अपने आप दास दता के फास्टिंग कर देने जड़ी लोगों दे की ओड़ा कारन है ते क्यों वीदी अपनाई जा रही है मैं वी समस्वाल ही पुछना सी के फास्टिंग जड़ा जड़ा तरीका है मुटापा प्र टाउन दे लेगो किनना कारगर है तो ही दासीज दावरोदे नतीजे पर किनने का मतब लॉस कर देने एस वारे सी थोड़ा क्योंकि आन तो बहुत सारे जड़े मेरे दोस्त मित रहें नोन को कि तु अपना ते डिकता रहें तो प्याल दाजाए तो चाहन कि कि हां फास्टिंग शुरू कारदेनी है मैं वर्त रखने शुरू कारदेनी मैं एक अप्ति ते जड़ा है जड़ा खाही रहना है जड़ा खाना खाना हुब दा तरीके दींगे थे जड़ा ताइम पू खा रहना है वो ताइम स्टिंग भास्टिंग मतलब सिंपल अपा सम्जिग कि कुछ ना खाना है ना ओधी गल्टी के तवरा इक मेतर है जो क्यमड़ा है कि मैं अपने एकाफ़ते तक कुछ नहीं खाना को मैं और इस तपस्या देवेच अगर उसे एक हफते तक कुछ नहीं खाऊगे, सिरफ पाणी पीओगे, तुसी एकस्पेक्ट कर सकबे हो, तो अड़ा वजन जीड़ा हैगा, तिन तो लेंके 4 किलो तक कट सकता है, on an average, किसी दा जाबा भी कट सकता है, किसी दा कट भी कट सकता है, लेकिन 3-4 किलो कटन दी उम्मीद हैगी है, क्यों? क्योंकि जिन तो सीख अफता कुछ नहीं खादा, तो बॉड़ी नो ओन energy दा चाहिए है, तो बॉड़ी अपने चरबी विच्चों ही energy कट के, उसनों use करना शुरू कर देगी, as a result, तोड़ा weight जीड़ा है, वो कटना शु देने, उन्हों समझण वास्ते किसा अनों कुछ points से क्यान देना पहेगा, पहला point ता ए है, कि तुसी कदी पहला fasting किती है, कि तो अनों इसता experience है, या फिर कि तो अनों पता है, कि एक हफता अगर तुसी नहीं खाओगे, तोड़ी body विच की changes आणगे, तोड़ी metabolic system विच की changes जानगे, तो उसनों उस एक हफते दे fast तो बाद कि में sustain करना है, यानि कि मन लो, तुसी किसी दरा 7 दिन कुछ नहीं खाता, आठवी दिन तुसी की खाना है, 9 दिन की खाना है, तो 10 दिन की खाना है, अगर तो अनों इस चीज़ दा वियान नहीं होएगा, तो अनों नुक्स जान हो सकता है, उस fast ता, क्यों? क्योंकि जा तुसी 7 दिन वास्ते कुछ नहीं खारे, तो तो अड़ी बॉडी दा digestive system थोड़ा आज आपने आपनो sleep mode विच ले आंदा है, जिस करके वोदी ज़ड़ी हजम करन दी शक्ती है, या बार बार पोख लगन दी ज़ड़ी परक्रि आइंते, तुसी की चीज खाते हो, उस तो भी जादा important है, जिनना तुसी साथ दिन तक कुछ नहीं खाता, तो जे तो अनों सही ज्यान होएगा इस चीज बारे, किस तरह उपवास नों तोड़ना है, किस तरह उनों maintain करना है, और कद तुसी फल खाने ने, कद सूप पीने न है, बाद वेच फिर नुकसान भी हो सकता है, लेकिन पास्टेंग अपने आप वेच एक अच्छी चीज है, for the time being अपने बोड़ी नों साफ करन वास्ते, लेकिन अगर सही तरीके नाल नहीं कितनी जाए, तो उदा नुकसान भी हो सकता है, बिल्कुल सो अड़क साब सही तर अच्छी नों साथी स्रीर नों विल्कुल तंदरुस्त रखे, मुटा पतला ना करे, ता ओधे नाल फिर जे किसे पंदे मुटापा कुटाओना है, मुटापा इधा कुटाओना है, जे थवाडी दसी डाइट अगरी जावे, हालां कि वडाइट तुसी आले दसी हाले दसी जानिया ने, तो जी अपर स्यानप देना देखिये, सही तरीकी देना देखिये, एक मीनिजर, एक मोटे इंसान दा किनना का वजन काट सकते हैं? पाउंड भी सीगा, 260 पाउंड भी सीगा, यानों किलो विच अगर लेगे ते 100, 110, 100 भी, एक महीने विच भी कई पेशेंट 15 किलो भी कटा आ सकते हैं? और आम तोरते हैं, अगर किसी दा वजन 100 तो उतते हैं, एक महीने विच लगबग 10 किलो तक वजन कटा सकता है, लेकिन ये सारे अनल नहीं होंदा हैगा, it depends on patient to patient, case to case और factors to factors, जिवेकि उन केरे-केरे factors हो सकते हैं, जिसते depends करेगा कि तुसी किनना वेट कटा पाओगे, पहली करता है सानों देखनी पहे है कि तोड़ा इस ताइंड किनना वजन हैगा, तोड़ी बॉड़ी भी चर्बी जादा है कि ये हटिया दा वजन जाता हैगा, तीजी चीज मौसम जड़ा हैगा, ओ किस तरह दा हैगा, थंडा या गरम, पर चौती चीज देखनी पहे है कि तुसी exercise किननी कर देओ, पंजवी चीज तोड़ी बॉड़ी दा जड़ा metabolic rate है, ओ किनना हैगा, और छेवी चीज जड़ी है तो अड़ा जड़ा food दी quality है, उसते विच water rich food किनना है, यानि रस दायक food किनना है, क्योंकि अगर जड़ा रस दायक food होएगा, और cut rust वाला food जड़ा है, और cut होएगा, ता तोड़ी weight loss दी chances और speed जड़ा होएगी, क्योंकि जिनना तोड़े भोजन विच रस जड़ा होगा, उनना तोड़ी body जड़ी है, और fill जड़ी होजाएगी, और जड़ा वरस दा वजन है, वो जड़ी ही निकल जानदा है, क्योंकि वो liquid होता है, पानी होता है, लेकिन अगर water poor food तुसी जादा खाओगे, अनाज जादा खाओगे, ता weight loss करने विच भी time जादा लगेगा, तो जाद उननने साथी डाइट शुरू किती, तो एक महीने विच ही उननने 8-10 kg लूज कर लिया सी, अगले महीने विच 4-5 kg लूज कर लिया सेगा, और तीरे-तीरे वो अपने वदिया वजन ते आगे, इसी तरह साथे एंडिया विचे केड्मी दे पेशेंट सेगे, जिनननों उनना कारणा नू, कि पहला था खाना जो चीज खा रहे हैं, और जरूरत तो वदनी खाना, और तीजी चीज है, बॉड़ी नू मुव्मेंट देनी है, तो ए चीजा करांगे, वेट लॉस होना शुरू हो जाएगा, तो उसी ये टेंशन ना लो, कि एक महीने विच किना कट तुसी ये देखो कि कि मैं सही चीज खा रहे हैं, कि मैं सही टाइम दे खा रहे हैं, कि मैं exercise कर रहे हैं, ये तुसी अपने वल्लाओं कर रहे हो, तो बॉड़ी अपने आप तो उन्हों अपनी स्पीड दे रिजल्ट्स देना शुरू करतेगी. हाँ जी, सो जिवे डाइट और न्यूट्रीशन जड़ी फील्ड है, एक वास्ट फील्ड है, बहुत बड़ी फील है, इदे विच स्पेशलाइजेशन चाहिदी हों दी है, एंड हर बंदा जो है इस तर्ती थे, थोड़ा-थोड़ा वखरा ही रगने बनाया है, हर किसी दा रूटीन वखरा है, गा स्केडियूल वखरा है, बॉड़ी दी रिक्वार्मेंट्स वखरी आने, तो डाइट प्लान भी जड़ असी किसीनों परसनल कंसल्टेशन देंदे हां, तो उधे विच आसी बहुत ही स्पेशलाइज बनांदे हां, बंदेरा रूटीन देखके, वजन अचानक तो बजना शुरू हो जानता है, और वजन कटाउंट विच भी आम इनसान दे मुकाबले, टाइम ते महनत जादा लग दी है, तो सानों इस सारी चीज़ां देखनिया पेंदी आने कि की केस हैगा, उसने बेसिस से परसनलाइज एक डाइट प्लान बनाया जा देने, चाहिए असी पिछले शोज विच थाईरोट दा डाइट प्लान दसेया, या बीपी दा दसेया, या फिर डाइविटीज दा दसेया, तो उधे नालभी लोग का उनों बहुत फाइदा मिल या और मैनों मैसेज भी आन देने, तो होन तक मतलब की कोई नों कोई प्लाइट है, ओ कौन-कौन फालो कर सकता है? जो मैं आज थो वनों डाइट दसन लग जा है, यह डाइट ओलोकी फालो कर सकते हैं, जिन्हादी उमर 45 साला तो काट हैगी, ति जिन्हानों कोई भी सेहत समस्या, या बैडिकल दी कोई समस्या नहीं हैगी, जिन्हें है कि कुछ लोग होण के जिना दा जिना दी उमर पेंतावली तो उत्ते होएगी या कोई बिमारी होएगी फाइदा दा डाइट उनानों भी करेगी लेकिन क्योंकि उना दा केस थोड़ा कॉंपलेक्स है ते किसी दे निगरानी विच फॉलो गरना हमेशा उनानों ज्यादा सेफ और फाइदे मंद रहन दा है तो आएए अपाँ डाइट वास्ते ही जड़ी जेड़ी जेनरल डाइट है तो जेनरल डाइट दी पहली शुरुबात जेड़ी दिन दी होएगी ओ एक ज सिरफ स्वाद बनान वास्ते थोड़ा जा उदे वीच असी सेब कटके पा सकते हां सेब जड़ा हैगा ओ जड़ा हैगा ओ स्वाद बनान वास्ते है क्योंकि एब सेब नहीं पाओगे ते तोड़ी ड्रिंक टा त्यार हो जाएगी हेल्दी लेकिन उन्हों पीन दा कई लोग करें तो इस करके हो थोड़ा जा सेप पालना है और उदे विच पास्टर वेड लॉस वास्ते नीम्बू भी निचोड देना है तो तो कई लोग की अदलगता भी टुकड़ा पढ़ना पसंद कर दे हैं तो तुछी ओवी अगर पाना चांदे हो ताब पा सकते हो यह थोड़ा स्वेर दा मॉर्निंग डीटॉक्स जूस है और जट वड़ी बोड़ी वीच अंदर जाएगा तो अनी सफाई करनी शुरू कर देगा और एक चीज़ा त्यान रखना है यह जूस फीर तो दो घंटे दक कुछ नहीं खाना क्योंकि जूस नो टाइम जाएदा है सफाई कर और अपना गल करिए कि जित उस्वेरे टाइम नहीं है तुस्य जूस नहीं बना सक दे या तुन जाना पह जान दा किसी दिन किसे दिन अकर जल्दी बाजी विच हो तो नरील पानी जो है उसे पिला ज़सी तरह नाला को ते तरह से पीलिया एक गलास हुआ है ग्रीन जूस करता है ते हैये कि मौर्निंग दिfunding शुरुवात हो गही। बिल्कल सो रख सब तक सी दास लती है उस तो बाद मतलब बुन सारे सोच रहे होने के की breakfast नहीं करना स्वेर जी जड़ी शुरुआत है और की खाना है और की खाना है दो है बड़ी इंपोर्टेंट सवाल ने पहली कर कदो खाना है टाइमिंग की रखिये breakfast दी देखो जिवें उसी असी गल किती सी intermittent fasting दी की मतलब की रात नूँ 16 गंटे या 14 गंटे दा अपा उपवास सक रहे हैं तो जिस दा वजन जादा है और जल्दी वेट लॉस करना चांदा है तो उन्हों रात रदा जेड़ा intermittent period ह उसदा time बढ़ना पहेगा यानि की 16 गंटे तक कुछ नहीं खाना और 8 गंटे दे अंदर सब कुछ खा लेड़ना है तो यानि की स्वेरे 10 वजे अगर तुसी नाश्ता करते हो तो तोड़ा dinner जेड़ा है 6 वजे तक हो जाना चाहिदा है लेकिन अगर तुसी दिनर 7 वजे त तो अपा लेके चल दे हैं example 11 वजे तो उसी अपना नाश्ता करना है लगबक 10 तो 11 वजे दे विचकार विचकार और उस दिश की चीजा खानिया ने जिवे आपा गल किती सी right quality of food right choice of food की है तोड़े वास्ते रस दायक दार्थानू खाना जेदे विच बहुत सारा रस है पा वाटर कंटेंट होंदा है जिवे कि strawberry हो गई वो दे विच 80 प्रतिशत तक लगबक यह जन्द है यह कि water ही होंदा है इसे तरह तरफ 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 नाव भी water melon है 90 प्रतिशत तक लगबक विच पानी ही होंदा है तो तुसी करना की है काट नहीं खाना जिननी पुख लगे उन कट तो कट अद्दा किलो फल जड़ा है जरूर खाना है और वद तो वद जिनना खाना चाहो खा सकदे हो तो उदे विच कोई लिमिट नहीं है बस एक टाइम बैठके जिनना खाना गया उनना खा सकदे हो और ग्याना वज दे आसपा टो पर अगल यू चल खाना य है दो अगल दो आट नो सब कछी पहाना है और चैपिल थे Hadi Shbbles दो्टा बैर अगल कखने के कर सकते हो और राद पोजन भी कर सकते हो जरूरी नहीं है कि तुनहें पोजन चड़ के वेट लॉस कर्ना है तो मैं अध्यरrous को दो options ने जो तुसी follow कर सकते हो दिन मेंच एक heavy meal जड़ा है ना पारी पोजन वो सिरफ एक time करना है तो या तो अपनों दुपैर नों कर सकते हैं lunch विच या अपनों रात विच कर सकते हैं dinner विच तो तुसी आप सोचो कि किस time तो नों heavy पोजन करना ज़्यादा सूट करता है कि तुसी दुपैर विच पारी पोजन खा के खुश हो या रात नों पारी पोजन करके खुश हो तो जे तुसी दुपैर नों पारी पोजन करना चांदे हो तो तुसी दुपैर नों की लह सकते हो रोटी, सबजी, डाल, अलावा उद विश तड़का नहीं लगाना हैगा और उसों सिंपल तरीके दे नाल ही बनाना हैगा उद तुझी कहो के दुद की मखन पनीर क्यों नहीं लेना हैगा उद आ कारण ए हैगा पहली गल्थ ता ए पोशन देन वाला फूड है बिल्डिंग वाला फूड है यह हीलिंग फूड नहीं हैगा इन दा सेंस कि अज कल जैस तरह दा मार्केट पिछ दोद दही मखन पनीर क्वालिटी जड़ी आ रही है वो उननी वदिया है नहीं जिननी पहला हुया कर दीजी अज दा दुद जड़ा हैगा वो दिज बहुत ज़ऑное मिलावत है और ज़द मैं लिलावत लिगल कर दा हम ते सिरफ पाणी भी मिलावत नहीं व दिछ डिट्रजन्ट हो सकता है वो दिछ आस्ट गुस्टिक तोड़ा हो सकता है वो दिख रिफाइंड ओइल हो सकता है और किस तरह वो दुद बनाया गया है किसी नूं नहीं पता सिरफ वो पैकेट विच आजानदा है तिसा नूं लगदा है कि यह सही होएगा लेकिन डेरी इंडस्ट्री दा एक बहुत बटा सीक्रेट है कि यह दुद बनाया वास्ते कुछ भी कर सकतेने गावा नो इनने इंजेक्शन लगाए जन्दे ने और जो इंजेक्शन गावा नो लाके वो दे दुद दी सप्लाई वधा रहा है तो आड़े अंदर भी ओ मुटा पैदी सप्लाई वधाएगा तो तुसी दुद दही मखन के ओ पनीर इना चीजान दो जद तक तुसी अपना वेट नहीं लॉस कर लेंदे इना चीजान नो ना लगो तेल नो बंद कर दो और जो बाकी मसाले ने नमक वगएरा वो तुसी पा सकते हो वधिया पोजन बनाओ स्वाद बनाओ जिना बना सकत पर मैं तुनो एक अंगा के अध्वास नूट्रिशन थेरिपी जड़ी बुक हैगी है इंदे विच में रेसिपी दितिया हो याने और किस तरह तेल तुम बगेर सभी बनानी है तो तुसी ओमी इदे विचो सेख सकते हो तो इस तरह दुपैर में तुसी रोटी सब्जी खा रुप अधा लुप अधा लटीओ सब्सक्षा दाष देता है तो तुसी डिनर तक रहाग देखो जनता कर दो दुसी जरूर इसनों पंप्लीट करो डाइट नों के के डाइट होनी चाहिए है हाँजी सो रहा ता डिनर जड़ा है गा सात बज़े पहला पहला फिनिश कर ले या कोई भी तुसी यड़ी कच्छी सब्जी लाइक कर दे हो, या स्टीम करके ब्रॉकली या कॉली फ्लार जो भी तुसी पाना चांदे हो, इननों कच्छे फॉर्म विच खा सकते हो, और जब तक तुसी वेट लॉस अचीव नहीं कर लें दे, तब तक इदे मिच कोई मसाले नहीं अड़ करने, या चाट मसाला, या फिर नमक, या काली मिर्च, ये चीज़ा नहीं पाणिया, इननों जिवें हैगेने, उसी तरह खा लो हो, तो किन्या खा सकते हो, तुसी अदे किलो तक खा सकते हो, कोई मना ही नहीं है, लेकिन हो सकता है कि 300-300 gram खाके भी तोड़ा पेड़ पर जावे, तो ये पेड़ पर जावे, तो वर्स द्याट इस इनफ फॉर यू, उनना ही खाके तुसी सो सकते हो, लेकिन मन लो कि तो अनो ओधे नाल भी रज नहीं आवे, तो अनो होर्पुख लगे, तो तुसी उस सलाद नो खान तो बाद एक कटोरी टमाटर दा सूप बणा के पी सकते हो, और सूप दी रेसिपी भी मैं बुक दी विच पाई है, क्योंकि रेसिपी नहीं दस सकते, टाइम थोड़ा जा शॉर्ट हैगा, तो इस तरह दो उसे राद दा डिनर करना है, पहला सलाद खाना है, और अगर सलाद नाल ही पेट पर गया, तो बस मिता दर हुर्पुख लग है, ता एक कटोरी स्टोमाटर दा सूप भी पेलपी लेना हैगा, और उस तो बाद बस त्यान रखियो कि 10-15 मिनट सेयर करन जरूर जायो, क्योंकि ओ भी साड़ी बॉड़ी बास्ते जरूरी है, तो अगर तो सी स्वेर तो लेकर रात तक ए रूटीम फ्रॉपरली फॉलो कर है, तो ही जड़ी गाला का शुरू आदे विच कर दे हुने है, कि साड़े कोल की साड़े स्रीवनाल जोड़ी हर्समस्यादा हल होंदा है, हरा के बहुत वड़ियां बमारियां दुनिया दे विचावें यानि यसी यह नहीं कहते हैं कि इसी डॉक्टरा दे कोल नहीं जाना आपसी डॉक्टरा नवाइकॉट कार दे हो, बिलकुल साड़ा जहां कोई मकसद नहीं है, सिर्फ एनक है कि जे अपनी डाइट वदिया होए, बहुत ही चंगी डाइट होए, साड़े कुदरती पोजन असी खाईए, ता सानुवड़ियां बमारियां लगणियां ही नहीं, जाने अंजाने दे विच्च सी सारा कुष कारदयां को भी जान कुछ के आप देली बमारी अगडियों बोल नहीं लेंदा, सो साड़ा जड़ा एक मकसद है, शो करनदा ही है कि आपा सारे तंदरुस्त रहिए, चंगा पोजन खाईए, अथे चंगा पोजन ही दूसरीयां द नाल जोड़े कोई चंगी डाइट देना, Dr. Kamalpeet जी बहुत बहुत तानवाद वाड़ा, इस खास प्रोग्राम दे जोड़न देली ते साड़े सारे दर्शकाना भी बहुत तानवाद, सद श्रीयकाल, सद श्रीयकाल, सद श्रीयकाल, thank you so much for having me.